नमस्कार, मैं हूं गार्गी और आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स। दिल अपनों का तब छलनी होता है जब ये पता चले कि अपने वक्त से पहले किसी साजिश के तहत घर वालों को छोड़कर चले गए। ना किसी को दर्द बयां कर पाए, ना किसी के गले लगकर रो पाए। बॉलीवुड के यंग स्टार या कहे उभरते हुए कलाकार सुशांत की मौत 14 जून 2020 उनके मुंबई वाले घर में फंदे से लटका हुआ मिला था, जिससे परिवार वालों के साथ साथ इंडस्ट्री के करीबी और फैंस सब हिल गए थे। जहां सुशांत के केस को पुलिस ने आत्महत्या करार देकर बंद कर दिया था, तो वहीं अब जिस अस्पताल में उनका पोस्टमार्टम हुआ था उस जगह के एक कर्मचारी रूप कुमार शाह के रिपोर्ट ने केस में नया मोड़ दिया है और साथ ही सबको हिलाकर रख दिया। कूपर अस्पताल के मार्चरी स्टाफ ने सुशांत का पोस्टमार्टम किया था और रिपोर्ट की माने तो तभी उन्होंने बॉडी को देखकर आत्महत्या नहीं मर्डर करार दिया था। एक इंटरव्यू में उन्होंने सारी बातें खुलकर कही। उनका कहना है कि ढाई साल पहले जब इनकी बॉडी अस्पताल में लाई गई तो मैंने देखते ही सीनियर्स को कहा कि मामला सुसाइड का नहीं है, क्योंकि जो निशान गले पर था वो फंदे से लटकने वाला नहीं बल्कि तड़पन के बाद जो निशान होती है वो था। जब उन्होंने सबके सामने ये बात बयां किया, उन्हें नजरअंदाज कर दिया गया। ये वीडियो अब सोशल साइट में जमकर वायरल हो रहा है। साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि उस समय एक साथ पांच बॉडी पोस्टमार्टम के लिए आए थे, इसमें से एक वीआईपी शव था। जब पोस्टमार्टम के लिए खोला गया तो वो Sushant Singh की बॉडी थी। शरीर पर कई निशान थे और गले पर भी दो से तीन स्पॉट, आंख पर पंच था, उनकी हड्डियां टूटी हुई थी। इस बाइट के बाद सुशांत की बहन श्वेता सिंह कीर्ति ने पीएम मोदी को एक ट्वीट किया जिसमें सुशांत की आत्महत्या नहीं हत्या हुई बात रूप कुमार शाह ने बताई। सबको उनकी सुरक्षा के लिए उन्होंने मांग की। वैसे सुशांत के परिवार वाले इसको तब भी मर्डर ही मान रहे थे। तब केस मुंबई पुलिस, एनसीबी और ईडी ने अलग-अलग पहलुओं से जांच किया। इसके बाद मामला सीबीआई के पास पहुंचा, पर गुत्थी अनसुलझी की अनसुलझी रह गई। इन सब खुलासों के बाद अब सुशांत के वकील विकास सिंह का भी बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि ये सीधे तौर पर सुसाइड नहीं बल्कि बड़ी साजिश के तहत मौत के घाट उतारा गया उनको। साथ ही सीबीआई पर भी भरोसा जताया। श्वेता सिंह ने इंस्टा पर भी पोस्ट शेयर किया और बताया कि सीबीआई से अपील है कि सब कुछ वो अच्छे से देखे। हम लोगों को पूरा भरोसा है कि आप लोग फेयर इन्वेस्टिगेशन करेंगे और सच को सामने लाएंगे। हमें तकलीफ होती है कि इस मामले में कोई खुलासा नहीं हुआ अब तक। बाकी खबरों के लिए आप हमारे website W W W dot the J B T dot com को लॉगिन कर सकते हैं। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए जनभावना टाइम्स। नमस्कार।